तो कल तक खुद खिलोने उसे खेलता था, आज चौराए पर खुद खिलोने बेचने खड़ा है तो पहले एक कुछ खास के लिए कि खास ये जिंदगानी, खास ये जिंदगानी, उसमें किसी खास का आना खास है खास ये जिन्दगानी उसमें किसी खास काना खास है चले आओ वहाँ जहाँ कुछ खास है बहुत शुक्रिया जैसी आपकी मर्जी इतराते क्यों हो इसक नहीं करना तो मत कीजिए घबराते क्यों हो बहुत शुक्रिया और ये देखना कि प्यारने ना जाने कितनों के दिल लूटे प्यारने ना जाने कितनों के दिल लूटे ये कैसा इंप्रेशन है प्यारने ना जाने कितनों के दिल लूटे ये कैसा इंप्रेशन है इसके बिना कुछ होता भी नहीं यही सबसे बड़ा motivation और यही सबसे बड़ा depression है बहुत शुक्रिया और देखना कि यह ले एक खूबसूरत पहरेदारी कर रहा हूँ तेरी यादों की ले एक खूबसूरत पहरेदारी कर रहा हूँ तेरी यादों की बुलाई भी नहीं जाती और मेरे जहन से भी नहीं जाती मैं तूट चुका हूँ मिट चुका हूँ मैं तूट चुका हूँ मिट चुका हूँ फिर भी ये दूल उड़ना नहीं चाती फिर भी ये दूल उड़ना नहीं चाती और आज भी तेरे वेरंग उख्वावों का मंजर है आँखों में मेरी, ये उसे सजाना भी नहीं चाहती और मिटाना भी नहीं चाहती, और एक दुंदला सा चेहरा आता है मेरी आँखों के सामने, मैं धुल साफ करना चाहता हूँ, मगर ये हवा मुझे रास नहीं आती, और अक्सर जग जाता हूँ रातों को में तेरी यादों में, मुझे तो आँसू तक आ जाते हैं, मगर तुझे हिच्की तक नहीं आती, और हो करम तेरी बद्दुआउं का, जो मौत आ जाए, जिंदगी तो है वेवफा, मगर मुझे मौ मौत भी है वेवफा नजर आती, मगर मुझे मौत भी है वेवफा नजर आती, और जिंदगी से मुझे अब कोई तमना ना रही, अब तो मुझे मौत भी नहीं आती, बहुत शुक्रिया, और देखना कि मेरी रूह में हकीकत आंसूओं की है, मेरी रूह में हकीकत आंसूओं ये किसने जाना मगर कौन अपने बादे से मुगर जाये बला ये किसने जाना मगर बादे पे बादे करना तो चलता रहता है और हकीकत जानना चाहते हो तो तवश्यों में गहराई मोतर कर देखो तवश्यों का मतलब होता है मदर मुश्कान जिदर देखो जिम्मेदारियों को बजार लगा पड़ा है कोई बड़ा हो गया तो कोई छोटा ही अपने कंदे जिम्मेदारियों को बोज उठाए खड़ा है रोटी की भूख ने एक बच्चे को भी इतना बड़ा कर दिया रोटी की भूग ने एक बच्चे को भी इतना बड़ा कर दिया जो कल तक खुद खिलोने से खेलता था आज चौराय पर खुद खिलोने बेचने खड़ा है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया दिपक विया हमारा इश्क परवान चड़ जाएगा जब तेरा लगन मेरे घर आएगा दोनों परिवार खुष होंगे जब तेरी मांग में मेरे नाम का सिंदूर भढ़ जाएगा बहुत शुक्रिया